जनजन की आवाज जीन भारत में आपका बहुत ही स्वागत है और हम एडी कार्याले के बाहर खड़े हैं और एडी जो है अभी बहुत चिंतित है जिया चिंतित इस बात को लेकर है कि इतने महतफून दस्तावेज जैसा हमने आपको अपडेट दिया था कि साहीब गंश में कर जनक दस्तावेज उसे अपत्ती जनक इसलिए क्योंकि वो किसी भी हाल में वो नीजी हातों में नहीं जाता है वो बहुत ही कॉंफिदेंशल दस्तावेज होते हैं वो इतना कॉंफिदेंशल होते हैं कि जब आईस ओफिसर लों की मीटिंग होती है या फिर कोई हाई जो सरकारी ऑफिसर पास होना चाहिए था तो इसको लेकर अब बड़े ऑई इस ओफिसर भी आप सामने आ रही है कि नाविक समीती जो है उसे भी पूछाच की जा रही है अब उनको भी शिकंजे में कसा जा रहा है क्यूंकि माना जा रहा है कि नाविक का जो फेरी वाले होत इसका भी बहुत बड़ा रोल है आपको बता दे एक फेरी वाले के घर से भी बहुत इंपोर्टन दसाविज बरामद हुए है और कुछ पैसे भी बरामद हुए है इसको लेकर और भी जो फेरी वाले है उनसे पूस्ताच करेगी इडी और नाविक समीती भी अब रडार पर क्योंकि जैसे जैसे जांच का दैरा बढ़ते जा रहा है और बहुत सारी चीजे नहीं नहीं चीजे निकल के सामने आ रही है कहानी जो है और भी दिल्चस होता नजर आ रहा है आपको बता दे पंकज मिस्टा समय 14 लोगों को नोटेज जारी कर दिया गया है और यह मैं जो पूस्ताश के लिए लेकिन अब देखना दिल्चस होगा कि एडी के जो इडी का चुकारवाई है इसमें और क्या कुछ निकल के सामने आता है ऐसी तमाम खबरों के लिए आप देखते रही है जीन भारत धन्यवार अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए हुआ